हेलो नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे होंगे कुछ दिनों से यानी कि एक महीने से लगभग रूस और Ukraine के बीच घमासान युद्ध हो रहा है। रूस की जो सेना है वो पूरे Ukraine पे कब्जा करने के इरादे से जो है वो Ukraine में घुस चुकी है। इसी बीच व्लादिमीर पुतिन जो है यानी कि रूस के जो प्रेसिडेंट हैं, उनका एक बयान काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा। उन्होंने कहा था कि यूक्रेनी और जो रूसी लोग हैं वो एक ही हैं, यानी कि उनका मूल जो है वो एक ही है। तो यहाँ पे एक प्रश्न उठता है, सभी के मन में ये जिज्ञासा होगी कि आखिर रूस और Ukraine एक कैसे हैं और उनके लोग एक कैसे हैं, यानी कि इन दोनों के बीच साझा जो है वो विरासतें क्या क्या रही हैं। तो इसको जानने से पहले हम लोगों को पूरा इतिहास में ये सब जानना पड़ेगा कि आखिर ये दोनों देशों का जन्म कैसे हुआ, ये दोनों देश कैसे बने, इनके लोग जो यहाँ पे रहते हैं Ukraine में और रूस में वो कौन से लोग हैं, उनका जो है वो प्राचीन इतिहास क्या रहा है। तो इस वीडियो में यही मैं आप लोगों को बताने का प्रयास करूंगा, बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास करूंगा कि आखिर रूस और Ukraine का प्राचीन समय में इतिहास क्या रहा है, इन दोनों का जन्म कैसे हुआ और इन दोनों के बीच साझी विरासतें क्या क्या हैं। चलिए दोस्तों, अब वीडियो को शुरू करते हैं और इससे पहले गुजारिश करते हैं कि यदि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो एक बार सब्सक्राइब करके और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं ऐसे ही नेशनल और इंटरनेशनल जो मुद्दे होते हैं, इशूज़ होते हैं, उन पर एक्सप्लेन्ड वीडियो लेकर आता हूँ जो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। तो आप लोगों को बता दूं कि सबसे पहले ये जो Ukraine और रूस का जो यूरोपीय वाला इलाका है, यानी कि जो यूरोप में जितना रूस पड़ता है और Ukraine पड़ता है, ये 9वीं सदी के पहले लगभग वीरान था। यहाँ पे लोग स्लाविक समुदाय के कुछ लोग रहते थे। स्लाविक समुदाय के साथ साथ इसमें कुछ ऐसे भी जनजातीय लोग थे जो इस्लाम को मानते थे, कुछ ऐसे भी थे जो यहूदी धर्म के लोग थे। तो यहाँ पे मेल जोल था, यानी कि संस्कृतियों का मेल जोल था। यहाँ पे अभी कोई राज्य एग्जिस्ट नहीं करता था, यहाँ पे कोई राज्य या फिर कोई साम्राज्य भी नहीं था। तो 9वीं सदी में जो स्कैंडिनेवियाई समुदाय के कुछ व्यापारी होते हैं, उनके नेतृत्व में स्लाविक लोगों ने एक साम्राज्य का गठन किया जिसको कीवियन रूस के नाम से जाना गया और उसको स्लाविक साम्राज्य भी कहा जाता है, क्योंकि वहाँ पे स्लाविक समुदाय के लोगों की जनसंख्या ज़्यादा थी। और उसकी जो पहली राजधानी बनाई गई वो थी कीव, जो इस समय वर्तमान में Ukraine की भी राजधानी है। तो आप लोगों को बता दें, रूस और Ukraine के इतिहास की शुरुआत ही यहीं से होती है 9वीं सदी में, जब स्कैंडिनेवियाई लोग व्यापारी जो हैं वो स्लाविक लोगों की सहायता से वहाँ पे एक स्लाविक साम्राज्य का गठन करते हैं और इसको हम लोग कीवियन रूस के नाम से उस समय इसको जाना जाता था। अब बता दें आपको कि कीव सबसे पहली राजधानी बनी इसकी, इसीलिए कीव को रूसी शहरों की जननी भी कहा जाता है। इस साम्राज्य के जो पहले सम्राट थे कीवियन रूस के, वो व्लादिमीर प्रथम थे। तो व्लादिमीर प्रथम थोड़ा एक विस्तारवादी मानसिक के व्यक्ति थे, यानी कि वो विस्तार चाहते थे कीवियन रूस का। इसकी वजह से उन्होंने जो वर्तमान में बेलारूस आप लोग देखते होंगे, रूस देखते होंगे और Ukraine देखते होंगे, इनका जितना भी क्षेत्र था जो वर्तमान में है, उनको एक करने का, उनको इकट्ठा करने का, कीवियन रूस में शामिल करने का श्रेय व्लादिमीर फर्स्ट को भी जाता है। यानी कि इन्होंने उन सभी क्षेत्रों को, बेलारूस के क्षेत्र को, रूस के क्षेत्र को और Ukraine के क्षेत्र को जीत करके कीवियन रूस में मिला लिया। अब इनके पास एक बहुत बड़ा साम्राज्य था, उसको कीवियन रूस कहा जाता था। लेकिन यहाँ पे एकता नहीं थी लोगों में, विविधता भर भर के थी। तो यहाँ पे सम्राट के पास एक मुद्दा आता है कि इतने बड़े साम्राज्य को कैसे चलाया जाए, क्योंकि विविधता है, कभी भी किसी भी इलाके में विद्रोह भड़क सकता है, लोग अलग होने की मांग कर सकते हैं। तो जिसकी वजह से उन्होंने धार्मिक एकता लानी चाहिए, यानी कि उन्होंने सोचा कि यदि पूरे इस क्षेत्र के लोगों में धार्मिक एकता हम ला दें तो फिर देश टूटने की यानी कि साम्राज्य टूटने की संभावना जो है वो कम हो जाएगी। तो उस समय उस पूरे क्षेत्र में दो ही जो धर्म थे वो काफ़ी ज़्यादा प्रचलित थे। एक धर्म था आर्थोडॉक्स क्रिश्चियन धर्म यानी कि रूढ़िवादी क्रिश्चियन धर्म, और एक धर्म था इस्लाम। तो उन्होंने बहुत सारे जो व्लादिमीर फर्स्ट थे उन्होंने बहुत सारे इस्लाम के और क्रिश्चियन धर्म के धर्मगुरुओं को बुलाया, उनसे उस धर्म के बारे में जानने का प्रयास किया। उसके बाद उन्होंने आर्थोडॉक्स यानी कि रूढ़िवादी क्रिश्चियन धर्म को अपनाने का फैसला किया और इस्लाम छोड़ते हुए उन्होंने ये कहा कि हम इस्लाम को इसलिए नहीं अपना रहे हैं क्योंकि इस्लाम जो है वो महिला पाबंदी को स्वीकारता है, यानी कि महिलाओं पे बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ लगाता है और मदिरापान इसमें इस्लाम में निषेध है, जिसकी वजह से उन्होंने आर्थोडॉक्स क्रिश्चियन धर्म अपनाया और अपने लोगों को जो कीवियन साम्राज्य के लोग थे रूस के, उन्हें भी आर्थोडॉक्स क्रिश्चियन धर्म अपनाने के लिए प्रेरित किया, जिसकी वजह से धार्मिक एकता वो ला सकें। कीवियन रूस एक बहुत बड़ा साम्राज्य था, इनमें बहुत सारी भाषाएं बोली जाती थी, छोटे छोटे समुदाय अपनी भाषा बोलते थे। इन्हीं भाषाओं से तीन प्रमुख भाषाओं की उत्पत्ति हुई उस समय, एक बेलारूसी भाषा, एक रूसी भाषा और एक यूक्रेनी भाषा। यानी कि इन तीनों में बहुत सारी समानताएँ भी हैं। अब आपको बता दें कि 13वीं सदी में मंगोल जो मध्य एशिया में थे, चंगेज खां के नेतृत्व में काफ़ी ज़्यादा ताकतवर होते गए और मंगोलों के ताकत के आगे कीवियन रूस ने भी घुटने टेक दिए। यानी कि 13वीं सदी में मंगोलों ने पूरे के पूरे कीवियन रूस पे कब्जा कर लिया और लगभग 100 वर्षों तक वहाँ शासन किया। लेकिन 14वीं सदी आते आते मंगोल जो है वो कमज़ोर पड़ गए और इस समय दो सूबे थे महत्वपूर्ण सूबे कीवियन रूस में। एक सूबा लिथुआनिया था जो लगभग यूक्रेन के पश्चिम में पड़ता था और एक सूबा था मास्को जो कीवियन रूस का पश्चिमी सीमा पड़ता था। अब ये सूबा एक बार आप लोग ऐसे समझिए कि जैसे भारत एक बहुत बड़ा देश है, लेकिन इसमें छोटे छोटे बहुत सारे स्टेट भी हैं, बहुत सारे स्टेट से मिलके बना है। वैसे ही कीवियन रूस भी था, एक केंद्रीय सत्ता तो थी लेकिन पूरा का पूरा कीवियन रूस छोटे छोटे सूबों में बटा हुआ था। लेकिन उस समय सबसे ताकतवर सूबा जो थे वो एक मास्को था और एक लिथुआनिया था। तो इन्होंने लगभग पूरे कीवियन रूस को अपने हिस्से में मतलब आधे आधे बांट लिया, इस पर कब्जा कर लिया मंगोलों के कमज़ोर होते ही, जिसकी वजह से जो पश्चिमी यूक्रेन का इलाका है, कीव के आसपास का इलाका, वो लिथुआनिया के कब्जे में चला गया और बाकी का जो रूस था कीवियन रूस वो मास्को के कब्जे में चला गया। आपको बता दें कि पहली बार यूक्रेन और रूस जो है यहाँ पे वो दोनों अलग हो गए। अभी भी यहाँ पे यूक्रेनियन किसी के अंदर राष्ट्रवाद की भावना नहीं थी, यानी कि वो यूक्रेनियन शब्द इस्तेमाल नहीं करते थे, अपने आप को यूक्रेनी नहीं मानते थे। लेकिन यहाँ पे एक जो है वो अलगाव आ गया जब लिथुआनिया ने पश्चिमी यूक्रेन पे कब्जा कर लिया और बाकी का रूस मास्को के क्षेत्र में चला गया। तो यहाँ पे पहली बार यूक्रेन और रूस एक दूसरे से अलग अलग हुए और एक अलग अलग क्षेत्र के रूप में इन दोनों को पहचान मिली। अब आपको बता दें कि लिथुआनिया में जो लोग रहते थे यानी कि जो लिथुआनिया की सत्ता थी वो उदारवादी यानी कि सुधारवादी क्रिश्चियन धर्म को मानती थी, वो रूढ़िवादी नहीं थे, जिसके प्रभाव में आकर के पश्चिमी Ukraine के जितने भी लोग थे वो भी सुधारवादी क्रिश्चियन धर्म को अपना लेते हैं, यानी कि वो अब आर्थोडॉक्स क्रिश्चियन धर्म को छोड़ देते हैं, रूढ़िवादी क्रिश्चियन धर्म को छोड़ देते हैं। लेकिन अभी भी पूर्वी Ukraine और पूरे के पूरे रूस में लोग आर्थोडॉक्स क्रिश्चियन धर्म को ही मान रहे थे। यहाँ पे लोगों के अंदर धार्मिक विभेद पैदा हो गए, क्षेत्रीय विभेद तो पैदा हुए ही, यहाँ पे धार्मिक विभेद भी लोगों के अंदर पैदा हो गए। ये अथा स्थिति 17वीं सदी तक जो है वो ऐसे ही बनी रही। लेकिन 17वीं सदी में एक युद्ध होता है, पोलैंड लिथुआनिया एक मित्र राष्ट्र के रूप में और रूस के Ukraine यानी कि रूस के जो जार सम्राट थे उनके बीच में एक युद्ध होता है, जिसमें रूस के जार सम्राट जो है वो विजय हो जाते हैं, यानी कि उन्होंने पूरा का पूरा पूर्वी Ukraine को फिर से अपने कब्जे में ले लिया, यानी कि पूरा का पूरा जो कीवियन रूस था वो इस समय रूस के नाम से पूरा का पूरा एकत्र हो गया 17वीं सदी में। लेकिन जो पश्चिमी Ukraine के लोग थे जो लंबे समय से यानी कि 14वीं सदी से ही लिथुआनिया के साथ रह रहे थे, वो लिथुआनिया के प्रभाव में आकर के वहाँ के लोग जो थे वो उदारवादी हो गए थे। वो लोग अपने आप को अलग महसूस करने लगे, जिसके वजह से उन्होंने इस कब्जे का विरोध करना शुरू कर दिया। यानी कि जो रूस के जार सम्राट थे उन्होंने जब पश्चिमी Ukraine पे कब्जा किया तो वहाँ के लोगों ने जार सम्राट का विरोध करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से जार सम्राट ने वहाँ के लोगों पे बहुत सारे जो है वो पाबंदियाँ लगा दी। जैसे कि उनको मजबूर किया जाने लगा कि आप आर्थोडॉक्स क्रिश्चियन धर्म को मानिए, यानी कि सुधारवादी क्रिश्चियन धर्म को छोड़ दीजिए, आप फिर से आर्थोडॉक्स क्रिश्चियन धर्म को मानिए। उनकी यूक्रेनी भाषा पे जो है वो रोक लगाई जाने लगी कि आप यूक्रेनी नहीं बोल सकते। ये बहुत तरह की धीरे धीरे उनके अंदर पाबंदियाँ लगाई जाने लगी, जो इसका विरोध करते थे उनको जेल में डाल दिया जाता था। तो यहाँ पे धीरे धीरे अब जो पश्चिमी Ukraine के लोग थे उनके अंदर राष्ट्रवाद की भावना जागने लगी, वो लोग अपने आप को अलग मानने लगे बिल्कुल तरीके से। यानी कि रूस के जब जार सम्राट इन पे अत्याचार करने लगे तो वो धीरे धीरे अपने आप को अलग मानने लगे, अलगाव उनको महसूस होने लगा। अब 17वीं सदी से लेकर के 20वीं सदी तक जो रूस था वहाँ पे जार सम्राट यानी कि उनके फैमिली के लोगों का ही शासन रहता है, वो तानाशाही प्रवृत्ति के शासक थे। लेकिन 1917 में व्लादिमीर लेनिन के नेतृत्व में वहाँ पे रूस में एक बोल्शेविक क्रांति होती है, जिसको रूस की क्रांति के भी नाम से जाना जाता है। उस क्रांति के बदौलत वहाँ की जो जनता होती है, गरीब जनता, ये लोग एक साम्यवादी क्रांति करना चाहते थे। लेनिन ये कहते थे कि जो गरीब मजदूर वर्ग है वो हथियार उठाए, क्योंकि इनका शोषण कर रहे थे जार के नेतृत्व में बहुत सारे पूंजीपति। तो उन्होंने इकट्ठा किया मजदूरों को, गरीबों को, जिसकी वजह से वहाँ पे बोल्शेविक क्रांति हुई और वहाँ के जार सम्राट जो थे वो रूस छोड़ करके भाग गए अपनी जान बचाने के लिए, जिसकी वजह से 1917 में रूस पे बोल्शेविक लोगों का कब्जा हो गया। उसके बाद 1922 में बोल्शेविक पार्टी और लेनिन के नेतृत्व में यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ नाम के एक बहुत बड़े साम्राज्य का गठन होता है, जिसमें बेलारूस, Ukraine और रूस के जो नेता थे वो हस्ताक्षर करते हैं एक डॉक्यूमेंट पे, एग्रीमेंट पे कि ये यूएसएसआर होगा और इसका हिस्सा बेलारूस भी होगा, Ukraine भी होगा और रूस भी होगा। इसके बाद जो रूस के आसपास के छोटे छोटे देश थे, यानी कि छोटे छोटे जो क्षेत्र थे वो भी इस यूएसएसआर में यानी कि सोवियत संघ में शामिल हो गए। अब आपको ये बात पता ही होगा कि सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद 1991 तक शीत युद्ध का दौर चलता है, यानी कि अमेरिका और यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ के बीच कौन महान है, कौन ज़्यादा ताकतवर है और विचारधारा की लड़ाई को लेकर के एक युद्ध चलती है, जिसकी वजह से धीरे धीरे हथियार के क्षेत्र में निवेश करने की वजह से जो सोवियत संघ होता है वो कमज़ोर पड़ता जाता है और 1991 में सोवियत संघ का विघटन हो जाता है, जिसके बाद से सोवियत संघ का विघटन होते ही 1991 में यूक्रेन, बेलारूस और रूस सहित बाकी के जो भी छोटे छोटे देश इसमें शामिल थे वो सब अलग हो जाते हैं और जो रूस था उसको सोवियत संघ का उत्तराधिकारी मान लिया जाता है। अब आप लोगों को यहाँ तक तो पूरा समझ में आ गया होगा, 1991 तक पूरा इतिहास आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कैसे 9वीं सदी में कीवियन रूस के नाम से स्लाविक लोग जो है वो एक देश का, एक साम्राज्य का गठन करते हैं, फिर कैसे ये कभी कभी अलग होता है तो कभी फिर एक हो जाते हैं और 1991 की स्थिति में ये पूर्णतः यूक्रेन के नाम से एक नया देश बनता है, एक बेलारूस के नाम से नया देश बनता है और एक रूस के नाम से नया देश बनता है। तो 1991 में ये जो वास्तविक इस समय आप लोग देखते होंगे यूक्रेन को, बेलारूस को और रूस को, ये वास्तविक स्थिति जो है 1991 में यूएसएसआर के विघटन से जो है वो स्थापित होती है। अब इसके बाद का इतिहास हम लोग एक अगले वीडियो में देखेंगे, उसमें मैं अच्छे से आप लोगों को समझाऊंगा कि आखिर कौन से मुद्दे हैं 1991 के बाद जिसकी वजह से रूस और यूक्रेन के बीच इतना विवाद हुआ कि दोनों युद्ध तक करने लगे। क्रीमिया का मुद्दा देखेंगे, परमाणु हथियार का मुद्दा देखेंगे, यूक्रेन के लुहान्स्क और डोनेस्क के इतिहास के बारे में देखेंगे कि आखिर इस विवाद को लेकर के क्यों यहाँ के लोग आपस में लड़ रहे हैं, यहाँ पे गृह युद्ध की स्थिति क्यों है लुहान्स्क और डोनेस्क में, और रूस और यूक्रेन इस क्षेत्र को लेकर के आपस में क्यों लड़ रहे हैं। तो इसके लिए सेकेंड वीडियो लेकर हम आएंगे बहुत ही जल्द। आप लोगों को यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, क्योंकि हम आप लोगों के लिए ऐसे ही नॉलेज से भरे वीडियो लेकर आते रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।